सो मनीष जी का पहला क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसको अगर आपने सही से समझ लिया सो आप बहुत सारे पैसे बना सकते हो। सो मनीष जी पूछ रहे हैं कि सर क्वांट स्मॉल कैप या निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप के अंदर अगर मैं इन्वेस्ट करता हूं 10 लाख रुपए तो क्या वो लेस देन फाइव इयर्स के अंदर वन Crore बन सकते हैं या नहीं बन सकते? और अगर मुझे लेस देन फाइव ईयर के अंदर वन Crore रुपए बनाने हैं तो क्या म्यूचुअल फंड अच्छे रहेंगे या स्टॉक अच्छा रहेगा? अगर आपको ऐसा करना हो तो आप क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करोगे? Can you please explain? So बिल्कुल मनीष जी, मैं आपको दो स्ट्रेटेजी शेयर करूंगा, एक स्टॉक के साथ एक म्यूचुअल फंड के साथ। स्टॉक वाली काफी ज्यादा हाई रिस्क और हाई ग्रोथ लेकर के आएगी, इसी के साथ साथ म्यूचुअल फंड हाई रिस्क और एक डिसेंट ग्रोथ आपके लिए ला सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं स्टॉक्स की कि भाई जब भी अगर आप एक टेन एक्स टाइप का स्टॉक ढूंढ रहे हो, क्योंकि अगर आपने 10 लाख रुपए डाले तो टेन एक्स करने पड़ेंगे आपको अपने पैसे को, तभी आप एक Crore तक पहुंच पाओगे। सो उस केस के अंदर जो सबसे पहला फैक्टर आपको ध्यान रखना है कि भाई वो जो इंडस्ट्री है, वो जो सेक्टर है, वो ग्रोथ वाला हो, इंडस्ट्री के अंदर टेलविंड हो। इसका मतलब ये है कि भाई वो जो इंडस्ट्री है वो सनराइज इंडस्ट्री होनी चाहिए, मतलब नई नई इंडस्ट्री बनी होनी चाहिए। उस इंडस्ट्री के अंदर अभी अभी ज्यादा से ज्यादा लोग घुस रहे हैं, सो उस सेगमेंट के अंदर आपके सबसे ज्यादा पैसे बन सकते हैं। कुछ बेसिक एग्जांपल की बात करता हूं, जैसे स्मॉल हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज होती हैं, जैसे कि जो टीयर टू टीयर थ्री सिटीज के अंदर काम करती हैं, वो जो सेक्टर है वो इस समय पे पेनिट्रेट नहीं करा हुआ है इतना ज्यादा, बिकॉज जितने भी हमारे बड़े बैंक्स हैं वो सारे के सारे टीयर वन टीयर टू सिटीज को मेनली टारगेट करते हैं, वो ज्यादा अंदर तक नहीं गए हैं, गांव देश में नहीं गए हैं। सो वो वाला सेक्टर है जो अभी इस समय पे बहुत ज्यादा डेवलप नहीं हुआ है, वो धीरे धीरे करके ग्रो कर रहा है। और इवन वहां पे जो ग्रोथ रेट है, उस सेक्टर की जो ग्रोथ रेट है वो अप टू थर्टी परसेंट है। तो अगर सेक्टर ही थर्टी परसेंट के आसपास ग्रो कर रहा है तो आप ये समझो कि उसके अंदर की कंपनी सिर्फ सिर्फ सेक्टर के साथ भी ग्रो करे तो अगले तीन साल पांच साल तक थर्टी परसेंट के सीएजीआर से ग्रो कर सकती हैं। और आप ये समझो वहां पे जो वैल्यूएशंस है वो कंपनीज को और भी ज्यादा मिलेगी। तो इसका ये मतलब है कि शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के अंदर उसकी जो कंपनीज होंगी वो ग्रो कर सकती हैं। सो स्मॉल फाइनेंस सेक्टर इस अंडर पेनिट्रेशन के साथ आता है। इसी के साथ साथ अगर आप एसबीआई कार्ड को देखोगे, जो कार्ड इंडस्ट्री है वहां पे भी जो वहां पर भी जो क्रेडिट कार्ड की पेनिट्रेशन है इंडिया के अंदर अभी कम है, धीरे धीरे करके बढ़ रही है। तो ये कुछ मेन दो सेक्टर है जो मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूं। सेकंड चीज की बात करते हैं जिसमें आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है, वो ये है कि जब भी आप स्टॉक्स खरीदते हो तो उसकी वैल्यूएशन सबसे ज्यादा मैटर करती है। अगर आप एक हाई ग्रोथ सेक्टर के अंदर भी इन्वेस्ट करते हो और वहां पे जो वैल्यूएशन है वो रीजनेबल नहीं है, सो जो एक ग्रोथ, एक बूम मिलता है स्टार्टिंग के एक से दो साल तक, जहां पे आपके मैक्सिमम हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट के रिटर्न विद इन ईयर तक बन सकते हैं, वो आप मिस कर दोगे क्योंकि वहां पे पीई एक्सपेंशन ऑलरेडी हो चुका है, क्योंकि वैल्यूएशन ऑलरेडी हाई है। तो इसी वजह से आपको ऐसा सेक्टर देखना जो कि ग्रोथ है, लेकिन उसके साथ साथ उस सेक्टर के अंदर आज की डेट में थोड़ी सी प्रॉब्लम देखने को मिले, जिस वजह से पीई कंप्रेशन वाले में मिले और आपको सस्ते वैल्यूएशंस के आसपास मिल जाए वो वाला स्टॉक। थर्ड चीज, जब भी आप एक ऐसे सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो वहां पे सेक्टर लीडर ढूंढना बड़ा मुश्किल है। जैसे बैंक्स के अंदर सेक्टर लीडर है एचडीएफसी बैंक, वहीं पे एफएमसीजी में आप नेस्ले या हिंदुस्तान यूनिलीवर को सेक्टर लीडर कंसिडर कर सकते हो।
लेकिन जब एक सेक्टर अभी तक बना ही नहीं है पूरी तरीके से, तो वहां पे सेक्टर लीडर आप कंसिडर नहीं कर सकते कि भाई आने वाले टाइम पे कौन सेक्टर लीडर बनेगा। मार्केट कैप के हिसाब से तो एटलीस्ट नहीं कर सकते। तो उस केस के अंदर आपको देखना होता है कि कौन सी कंपनी है जो कि 30% सीएजीआर से ग्रो कर रही है, या ओवरऑल इंडस्ट्री अगर हमारी ग्रो कर रही है 15% या 20% से, तो कौन सी ऐसी कंपनी है जो कि 30% से ग्रोथ लेके आ रही है। इसी के साथ जो नेट प्रॉफिट है वो भी इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा है, क्योंकि अगर नेट प्रॉफिट और ग्रोथ और मार्जिन ये तीनों चीजें इंडस्ट्री में ज्यादा है, आज सो आज नहीं तो कल वो वाली जो कंपनी है वो सेक्टर लीडर बनेगी और आपके लिए मैक्सिमम पैसा वही बना पाएगी। तो इसी वजह से कोशिश करनी है कि भाई सेक्टर लीडर ढूंढो ताकि आप मैक्सिमम पैसे बना पाओ। नेक्स्ट चीज इतनी इंपॉर्टेंट है जिसको हम इतना ज्यादा वैल्यू नहीं देते कि भाई गवर्नमेंट का ना सपोर्ट होना चाहिए। वहां पे गवर्नमेंट भी चाहती हो कि भाई वहां पे ना एक ग्रोथ आए। देखो अगर आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाकर के कहीं पे इन्वेस्ट करोगे और सोचोगे कि भाई मैं पैसा बना लूंगा, तो ऐसा नहीं होगा। देखो अगर गवर्नमेंट सपोर्ट करती है तो बहुत पैसा बनता है। जैसे लास्ट एक दो साल के अंदर पीएसयू में बना और डिफेंस में बना, और काफी सारे लोगों इंक्लूडिंग मी, मैंने भी ये वाली रैली मिस करी क्योंकि मुझे लगता था कि भाई यहाँ पे पैसा नहीं बनेगा, लेकिन लोगों का पैसा बना। बट यहाँ पे वो ग्रोथ लाइक टेन एक्स जैसी ग्रोथ आप नहीं ला सकते बिकॉज गवर्नमेंट डेफिनेटली सपोर्ट कर रही है, लेकिन ये सेक्टर के अंदर ही इतना ज्यादा दम नहीं है और जो वैल्यूएशन है वो बहुत ज्यादा हाई हो चुकी है। इसी वजह से अगर गवर्नमेंट किसी ऐसे सेक्टर को प्रमोट कर रही है जो कि अंडर पेनिट्रेटेड है और उसी के साथ साथ वहां पे ग्रोथ भी काफी अच्छा है, तो वहां पे आप डेफिनेटली देख सकते हो। सेम एग्जांपल मैं देना चाहूंगा, जैसे स्मॉल हाउसिंग फाइनेंस, तो जो हमारी पीएम योजना कहती है कि भाई हर किसी को एक घर मिलना चाहिए, उसके अंदर वो उसी सेक्टर को कहीं ना कहीं टारगेट कर रही है। इसी वजह से अगर आप देखोगे हुडको जो एक स्टॉक है उसके अंदर 500 600% के रिटर्न मिले, मतलब सिक्स एक्स सेवन एक्स हो चुका है लास्ट फाइव ईयर्स के अंदर। तो आप ये समझ सकते हो कि भाई अगर ग्रोथ आती है गवर्नमेंट के सपोर्ट से तो ये वाला सेक्टर काफी तेजी से ग्रो कर सकता है। नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई मोट क्या होता है। मोट का बेसिक मतलब क्या है? मोट का मतलब है कि भाई क्या ऐसा यूनिक सेलिंग पॉइंट है जिस वजह से वही एक स्टॉक या वही एक कंपनी मार्केट लीडर बनेगी। हाइपोथेटिकल एग्जांपल देता हूं मैं, जैसे एचडीएफसी बैंक है, वो मार्केट लीडर क्यों बनी? क्योंकि उन्होंने कंजर्वेटिव तरीके से लोन डिसबर्स करा और इसी के साथ साथ हमने पी ए, एनपीए कम रखे, जिस वजह से वो इतनी ज्यादा बड़ी बैंक बनी। क्या कोटक महिंद्रा बैंक ये चीज नहीं कर पाई? नहीं, कोटक महिंद्रा बैंक ने करा, लेकिन कोटक महिंद्रा बैंक को आते आते टाइम लग गया जब तक main market share HDFC bank खींच चुका था। तो यही चीज आपको देखनी पड़ेगी कि जो भी आप स्टॉक ढूंढ रहे हो उसके अंदर मोट क्या है, यूनिक सेलिंग पॉइंट क्या है। हो सकता है वो एक बैंकिंग कंपनी है लेकिन उसका आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज्यादा तगड़ा है, तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, वो बहुत जल्दी से लोन बांट भी पाएगी और उसी के साथ साथ रेट कलेक्ट भी कर पाएगी। सो ये एक मोट हो सकता है, जैसे बजाज फाइनेंस के पास है, ठीक है, लेकिन बजाज फाइनेंस काफी ज्यादा बड़ी कंपनी है तो ये आपके लिए टेन एक्स नहीं हो सकती लेस देन फाइव ईयर्स, ये भी आपको देखना पड़ेगा। सो इससे आता है हमारा लास्ट स्टेप कि भाई वो एक स्मॉल कैप कंपनी होनी चाहिए, क्योंकि आप इस तरीके से समझो, एक कंपनी सपोज करो दो लाख करोड़ की है, उसको दस लाख करोड़ का बनना काफी ज्यादा मुश्किल है और इतनी तेजी से वो कंपाउंड नहीं हो पाएगी। लेकिन वहीं पे एक कंपनी है जिसका मार्केट कैप दस हजार करोड़ है या बीस हजार करोड़ है, तो वो टेन एक्स फिर भी हो सकती है। टेन एक्स नहीं होगी तो एटलीस्ट फाइव एक्स सेवन एक्स हो जाएगी, तो भी आपका पैसा बहुत ज्यादा जल्दी बन सकता है। तो अगर आप स्मॉल कैप की कंपनीज चूज करते हो तो भी वहां पे बेनिफिट मिलेंगे। अब देखो पर्सनली अगर आप मेरे से पूछोगे क्या मैंने ढूंढे हैं, हाँ मैंने कुछ ऐसे स्टॉक ढूंढे हैं, मैंने खुद उसमें इन्वेस्ट किया था, जैसे कैपलाइन पॉइंट लैब्स हो गया, जैसे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक हो गया, जैसे होम फर्स्ट हो गया। लास्ट एक साल के अंदर अगर आप देखोगे तो भाई हंड्रेड परसेंट के आसपास का रिटर्न दिख रहे हैं, हंड्रेड नहीं फोर्टी सेवन परसेंट के आसपास का रिटर्न दिख रहे हैं। बट मेरी अभी तक क्या गलती थी कि भाई मैं जब भी इन्वेस्ट करता था तो मैं इतना ज्यादा पैसा नहीं दिखाता था, इसलिए आपको हर इंसान परसेंटेज बताएगा लेकिन कभी भी उसने क्या गलती करी वो नहीं बताएगा। और वो मैं बता रहा हूँ आपको कि भाई मैंने ज्यादा पैसा नहीं डाला था। अब वो जो गलती है वो मैं इस समय पे रेक्टिफाई कर रहा हूँ और अब मैं अपने पोर्टफोलियो को कॉन्सेंट्रेट कर रहा हूँ। तो अगर आपको एक्चुअली टेन एक्स अपने पैसे को बनाना है तो वो जो दस लाख की आप बात कर रहे हो ना, वो अलग अलग स्टॉक में नहीं हो सकते, वो दो से तीन स्टॉक में मैक्सिमम होने चाहिए, ताकि आपको, ताकि अगर आपकी जो बेट है वो सही लगती है, अगर आपकी एनालिसिस सही होती है तो आप एक्चुअली में मैक्सिमम पैसा बना पाओ। तो जो लास्ट स्टेप है वो है कि भाई जब आपको ऐसी कंपनी मिल जाए तो मैक्सिमम पैसा लगा पाओ। ज्यादातर लोग वही गलती करते हैं कि भाई वो कंपनी तो फिर भी ढूंढ लेते हैं बट मैक्सिमम पैसा नहीं लगा पाते, जैसे मैंने खुद करी, जिसको मैंने माना और जिसको मैंने रेक्टिफाई किया, जिससे मेरे जो रिटर्न है आज की डेट में बहुत अच्छे बन रहे हैं। अब बात करते हैं क्या mutual fund से टेन एक्स ग्रोथ मिल सकती है लेस देन फाइव ईयर्स या फिर नहीं मिल सकती। अगर आप मेरे से पूछोगे तो भाई बहुत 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 कम चांसेस हैं कि ऐसा हो पाए, like rare of rarest cases में चांसेस हैं ऐसा हो पाए, बिकॉज mutual fund के अंदर देखा गया मिनिमम थर्टी कंपनी होगी और थर्टी कंपनी को मतलब आप ये मान लो fifty percent sixty percent C A G R से ग्रो करना कंसिस्टेंटली ये काफी ज्यादा मुश्किल काम है। तो अगर आप अपने mutual fund को ट्वेंटी फाइव परसेंट से भी ग्रो करते हो तो भी आपको दस साल लगेंगे दस लाख रुपए इन्वेस्ट करके एक करोड़ तक पहुंचने में। तो बहुत मुश्किल बात है। लेकिन अगर आप mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप सिर्फ और सिर्फ दो फैक्टर्स को देखोगे तो भी आपका काम हो जाएगा। सबसे पहला फैक्टर वो होता है वैल्यूएशन। देखो मैंने पर्सनली लोन लेकर के इन्वेस्ट किया था करीब दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस दिसंबर के आसपास, जिस समय पे मार्केट पूरी तरीके से मरी हुई थी, कोलैप्स हो रखी थी। मैंने एक अच्छा खासा अमाउंट लोन पर लिया था, जितना शायद मैं उस समय पे अफोर्ड नहीं कर सकता था, उससे ज्यादा मैंने लोन पे लिया था। फंड के E L S S mutual fund में इन्वेस्ट किया था, जिससे जो मेरी ग्रोथ हुई वो बहुत अच्छी हुई और सिर्फ और सिर्फ मेरा पैसा डबल हो गया तो भी मैंने बहुत अच्छा पैसा कमाया, बिकॉज जो इन्वेस्ट किया वो मेरा पैसा था ही नहीं। लेकिन यहाँ पे आपने देखा, लेकिन यहाँ पे आपने देखा मैंने दो मेजर चीजें करी हैं। सबसे पहली चीज करी है कि भाई वैल्यूएशंस, उस समय पे वैल्यूएशंस ऑलमोस्ट बॉटम आउट हो चुकी थी और उससे ज्यादा नीचे गिरने के चांसेस मुझे पर्सनली नहीं लग रहा था। उसके बाद भी दस परसेंट गिरे थे, लेकिन फिर जब रिकवरी आई तो बहुत ज्यादा शानदार है और वो जो लोन का पैसा था वो पूरा का पूरा ऑलमोस्ट डबल से ज्यादा के रिटर्न मुझे दे चुका है और लोन अमाउंट एक्चुअली में मैंने काफी ज्यादा लिया था। इसी के साथ साथ सेकंड चीज जो उस समय पे मेरे लिए काम करी थी, मैं बोलूंगा ऑलमोस्ट काइंड ऑफ लक था, वैल्यूएशंस मार्केट के ऑलमोस्ट लो के आसपास थी। इसी के साथ साथ जो मेरी जॉब थी वो भी सिक्योरली चलती रही, तो इस वजह से वो जो ग्रोथ मिली मुझे वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी मिल गई। और थर्ड इंपॉर्टेंट चीज कि भाई वो एक E L S S mutual fund था, तो मैं चाह करके भी पैसा नहीं निकाल सकता था, मैं डर नहीं सकता था, क्योंकि भाई वो तो पूरी तरीके से लॉक हो चुका था। ठीक है, तो ये कुछ बेनिफिट्स थे जिस वजह से मेरे जो पैसे थे वो एक्चुअली ज्यादा बन पाए। तो अगर आप चाहते हो कि भाई टेन एक्स के रिटर्न मिले, शायद टेन एक्स के ना मिले आपको रिटर्न, लेकिन लेवरेज करते हो आप जब वैल्यूएशन रीजनेबल होती है तो जो आपके रिटर्न होते हैं, जो आप शायद आपके पास एक लाख रुपए, अगर आप पांच लाख रुपए का लोन लेते हो तो आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट, आपका बेस अमाउंट काफी ज्यादा बढ़ गया, तो उससे क्या हुआ, उससे जो रिटर्न होंगे वो ऑटोमेटिकली हाई हो जाएंगे। सो लेवरेज बहुत अच्छा काम करता है mutual fund के अंदर। जब वैल्यूएशन लो हो मार्केट के अंदर तो आप ले सकते हो, तो जो आपके रिटर्न टेन एक्स के हो सकते थे वो ज्यादा के हो गए। लेट सपोज आप दस लाख रुपए लगाने वाले थे, आपने दस लाख रुपए की जगह तीस लाख या चालीस लाख रुपए लगा दिए, बाकी का सारा पैसा लोन पर लेकर के ईएमआई आपकी अगर बनेगी बीस तीस लाख रुपए के आसपास की, तो वो बनेगी तीस से चालीस हजार पचास हजार रुपए के आसपास की, और वो पैसा अगर आपका डबल हो जाता तो भी आप सेम अमाउंट ही कमा पाओगे। सो ये एक आ, सिंपल तरीका है जहां पे आप mutual fund में जल्दी पैसा कमा पाओगे, लेकिन वहां पे वैल्यूएशन रीजनेबल होगी, सिर्फ और सिर्फ तभी सेंस बनेगा, अदरवाइज तो आप फंस सकते हो। सो ये दो तरीके हैं जिससे stock market के अंदर आप टेन एक्स के रिटर्न कमा सकते हो। ये प्रैक्टिकल तरीके हैं, ये मेरे लिए काम कर रहे हैं और मैंने आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ बताए हैं। और कंपनीज की बात करोगे जो हो सकती हैं, टेन एक्स तो नहीं पता मुझे, बट हाँ थ्री एक्स फोर एक्स के आसपास जो मुझे लगता है आज की डेट में हो सकती है वो है home first finance, Aadhaar housing finance, Aptus आपको देखने को मिलेगा, एसबीआई कार्ड आपको देखने को मिलेगा, आईडीएफसी टू एक्स थ्री एक्स मुझे लगता है काफी आसानी से हो सकती है, इंडिगो पेंट्स आप देखोगे काफी मुझे लगता है हो सकती है टू एक्स थ्री एक्स के आसपास, कैपलाइन पॉइंट लैब, इसके अंदर मैंने खुद भी काफी पैसा कमाया है। इनमें से जो मैंने स्टॉक बताया इसमें से ज्यादातर स्टॉक्स में मैंने खुद ही पैसे लगाए हुए हैं और इन्होंने एक्चुअली काफी अच्छे रिटर्न दिए हैं। पीवीआर आईएनएक्स की अगर आप बात करो तो रिसेंटली अच्छा पैसा दिया उसने, और उसके अंदर मेरी एक्चुअली बहुत बड़ी पोजीशन नहीं थी तो वहां पे मेरे को बहुत ज्यादा रिटर्न नहीं मिले, मतलब बाय परसेंटेज तो बहुत मिले, मैं नंबर तो आपके सामने बना सकता हूँ, बट रियल टर्म के अंदर एक्चुअली इतना ज्यादा रिटर्न नहीं है क्योंकि मैंने इतना पैसा इन्वेस्ट ही नहीं किया था। तो ये गलतियां भी मैं धीरे धीरे करके सुधार रहा हूँ। तो अगर आप चाहते हो रियल में stock market में आप बहुत सारा पैसा बनाओ, तो अगर आप ये चार पांच दस चीजें अच्छे से करना सीख जाओ, जिसको करने में डेफिनेटली आपको टाइम लगेगा, स्लोली स्टेडली आप करोगे ये सारी चीजें, सब बहुत अच्छा पैसा बना सकते हो, इसमें कोई दो राय नहीं। चाहे आप mutual fund के थ्रू चाहो, चाहे आप स्टॉक के थ्रू चाहो, दोनों तरीके पैसे कमाने के, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आप कमा सकते हो। कोई बोले कि भाई नहीं बनते पैसे, बिल्कुल बनते पैसे, सीरियस मत लेना भाई। सो ये कुछ क्वेश्चन थे जो कि आज की वीडियो के अंदर लेने थे। वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.